हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज का हमारा यह वीडियो सामान्य विज्ञान से संबंधित है। इसमें कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने एकत्रित किया है। यह प्रश्न किसी न किसी परीक्षा में पूछा गया है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? आंवला। विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत आंवला होता है। किस विटामिन के कारण रतौंधी रोग होता है? विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी रोग हो जाता है। यह रोग हो जाने से आदमी को कम दिखाई देता है। चेचक रोग के टीके का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने चेचक रोग के टीके का आविष्कार किया था। मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि कौन है? अस्थि यानी हड्डी। फीमर। मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है, जो मनुष्य के जांघ में पाई जाती है। मानव शरीर में सबसे मजबूत हड्डी कौन सा होता है? जबड़े की हड्डी सबसे मजबूत हड्डी होता है। मनुष्य का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? बहत्तर बार एक मिनट में हृदय धड़कता है। हमारे खून का रंग लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण हमारे खून का रंग लाल होता है। लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितने दिनों का होता है? 120 दिनों का होता है जीवन काल इसका। रुधिर का थक्का जमने में कौन सा विटामिन सहायता करता है?
विटामिन के रुधिर का थक्का जमाने में बहुत सहायता करता है, जो कि कोई भी हमारा अंग शरीर का कट जाता है, किसी का खून जल्दी बंद होता नहीं है, उसमें विटामिन के की कमी होता है, इसलिए खून बंद जल्दी नहीं होता है। और जिसके शरीर में विटामिन के पर्याप्त रहता है उसका अगर कोई कट भी जाता है तो तुरंत दबाने से जहाँ पे कटता है खून बंद हो जाता है। रक्त के समूह में सर्वदाता कौन होता है? जो सबको खून दे सकता है उसे सर्वदाता कहते हैं। ओ ग्रुप का ब्लड सर्वदाता होता है, जिसमें ओ ग्रुप का समूह का खून पाया जाता है, वो किसी व्यक्ति को भी खून दे सकता है। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में खून कितना लीटर होता है? पाँच से छः लीटर तक एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में खून होता है। कवकों के अध्ययन को क्या कहते हैं? कवकों के अध्ययन को माइकोलॉजी कहते हैं। रक्त समूह में सर्वग्राही कौन होता है? एबी ग्रुप का ब्लड सर्वग्राही होता है। सर्वग्राही मतलब कि किसी भी व्यक्ति से ये खून ले सकता है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है। मनुष्य के शरीर में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? इसका जवाब आप सब लोग कमेंट में ज़रूर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।